साथियों, आज पूरा विश्व विस्तारवादी ताकतों से परेशान है, विस्तारवाद एक तरह से मानसिक विक्रुती है और अठारवी शताब्दी की सोच को दशाता है इस सोच के खिलाब भी भारत प्रकर आवाज बढ़ रहा है साथियों, आज भारत बहुत तेजी के साथ अपने डिफेंस सेक्टर को आत्म निर्भर बनाने की तरफ बहुत तेजी से कदम उठा रहा है, आगे बढ़ रहा है हाली में हमारी सेनाव ने नेड़े लिया है कि वो सो से ज्यादा अलग अलग प्रकार की जो आवशक्ता हैं, खास के हत्यार और साजों सामान, उसको अब विदेशों से नहीं लेंगे, भारत में उत्पाद की हुई चीजे ही लेंगे, यही का उत्पाद और उसके लिए जो आवशक्ता का करेंगे, यह निरने छोटा नहीं है, इसके लिए सीने में बहुत बड़ा दम लगता है, अपने जवानों पर विश्वास लगता है, मैं आज इस मौके पर और त्याग और तपस्या की इस महत्वपुन भूमी से, मैं अपनी सेनाओं को, उनके इस महत्वपुन फैसले के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, इस निरने छोटा नहीं मैं जानता हूँ, फैसला सेना ने लिया, आत्मनिर भर भारत का एक बहुत बड़ा होसला बढ़ाने वाला निरने लिया, लेकिन सेना के इस फैसले से, देश वाचियों में भी, एक सो तीस करोर देश वाचियों में, एंसाम मैसेज चला गया, सब दूर चला गया, और वो मैसेज क्या गया, लोकल के लिए वोकल होने का, सेना के एक निरने ने, एक सो तीस करोर देश वाचियों को, लोकल के लिए वोकल होने की प्रेहना दी है मैं आज देश के नवजमानों से देश की सेनाओं से सुरक्षा बनों से परामेडिकल फोर्सिस से एक के बाद एक इस प्रकार नेड़ों के अनुकुल भारत में भी मेरे देश की हुआ ऐसी ऐसी चीजों का निर्मान करेंगे ऐसी ऐसी चीजें बना करके लाएंगे हमारे सेना के जवानों की हमारे सुरक्षा बल्के जवानों की ताकत भी बढ़ेगी हाल के दिनों में अनेक स्टार्ट अप्स सेनाओं की जरुरतों को पूरा करने के लिए आगे आएंगे डिफेंस सक्टर में नव जवानों के नए स्टार्ट अप्स देश को आत्म देरफरता के मामले में और तेजी से आगे ले जाएंगे साथियों रक्षाक शेत्र में आत्म निर्भर भारत देश के बढ़ते हुई सामर्त का लक्ष है सरहद पर शान्ती आज भारत की रणदिती साफ है भारत की रणदिती स्पस्ट है आज का भारत समझने और समझाने की नीती पर विश्वास करता है समझने की भी और समझाने की भी लेकिन अगर लेकिन अगर हमें आज माने की कोशिश की फिर तो जवाब उतना ही प्रचंड मिलेगा भी बारत कि नी परत की ककी भी आज मेंगर झाली अगर कोशिवास